नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है धर्मेंद्र कुमार सैनी और आप देख रहे हैं वाइटी बोस यूट्यूब चैनल दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SEO के बारे में SEO है क्या और आप अपने यूट्यूब चैनल की SEO कैसे करेंगे जिससे आपके यूट्यूब चैनल की जो वीडियो है वो रैंक पर आए फर्ष्ट रैंक पर आए अच्छे वियू मिले आपको और अच्छे ही आपके सब्सक्राइबर आए आपके चैनल पर लेकिन दोस्तों सब पूराना चैनल है टेकनिकल बोस आप वहां पर जाकर देखिए हमारा चैनल अच्छे खासा ग्रोव कर रहा है दोस्तों सबसे पहले आपको दिमाज में डाल लेना है SEO जो है जो नियो यूट्यूबर है या कुछ जो है वह एजूकेशनल कंटेंट बना रही है कुछ सिखने की कुछ सीखने की बात करते है अपने वीडियो में उन्हें के चैनल पर इंप्लिमेंट ज्यादा तर जो है उन लोगों को करने चाहिए अब दोस्तों यदि हम बात करें बीबी के वाइन की तो उसको क्या SEO की जूरुत है क्योंकि उसकी तो फैन फ्लोविंग इतनी है हो चाहे गूगल हो चाहे यूट्यूब हो उसमें जो भी search करेंगे वहाँ पर हमारे वीडियो आनेशाइए अब किषी वीडियो का कोई नाम ने विजिआ और ने पहले हम बात करेंगे SEO है क्या उसके बाद हम बात करेंगे आप अपने खुद के चैनल की SEO कैसे करेंगे अब दोस्तों सबसे पहले आप स्क्रीन पर देखें मैंने या पर यूट्योब ओपन किया है अब जैसे कि आप सभी लोगों को पता है Google यूट्योब भी एक सर्च इंज तो वह हमें लेकर आनी है उसको बोलते है SEO करना अपने चैनल की जिससे की लोगों तक वह वीडियो ज्यादा तर ज्यादा पहुच पाए यदि कोई भी लोग उस टोपिक को सर्च करता है तो जो भी सर्च इंजन है वह आपकी वीडियो को वहाँ पर सो करें उन लोगों के स अब यदी YouTube उसके यह रिजल्ट दिखाने लग जाएगा यहां पर कि दिल्ली कहां है अब लेकिन यहां पर जो जिन लोगों ने वीडियो बना रिखिया कि दिल्ली कहां इसके बारे में यदि वो गलत इंफोर्मेशन दे रहे है कि दिल्ली तो इंग्लैंड में है तो अब YouTube अपने सर्चिंग इंजन में जो वीडियो अच्छी है साफ सुत्री है जिससे कि जो उसका सर्च इंजन है वो ओप्टिमाइज हो पाए यानि कि सुधर पाए जदि कुछ लोग सर्च कर रहे हैं तो उसको अच्छा रिजल्ट मिले उसको ओप्टिमाइज करने के लिए कौन पर लेकर चला जाएगा कि उसके नजरों में तो हम ही गलत हो जाएंगे यूटूब तो अपने आपको खुद को सुधर लेगा लेकिन हमारे वीडियो को डाउन कर देगा चैनल ही जो है बहुत डाउन में लेकर चला जाएगा तो यदि हम यूटूब के सर्च इंजन को जो के बारे में जो आपके इच्छी समझ में आ गया होगा अब दोड़ता मुद्दा आता है कि हम फिर यहां पर यदि कोई टोपिक सर्च करता है तो हम अपनी वीडियो को कैसे यहां पर रैंक पर लेकर आए ओके तो यहां पर रैंक पर कब आपकी वीडियो आएगे जब अब दोस्तों बात करते कि आप अपने चैनल पर किस तरीके से इंप्लिमेंट करेंगे इसको अब दोस्तों 2020 में क्या है सभी रूल रेगुलेशन चैन्ज हो गई है अब टाइटल टैग डिस्करिप्शन में जो आप डाल रहे है वो तो बहुत अच्छी बात है वो तो डान लेकिन वीडियो पर आ गया तो पहले वीडियो यूटूब किया कर दाथ वीऊ आया तो यूटूब सबनत है था कि वीडियो कदाथा ठीक में आप लोगों के हाथ में हैं आप जितनी एच्छी वीडियों बनाएंगे उतनी एच्छी आपका चनल ग्रो करेंगैं अच्छी वीडियों कैसे वीडियों už करेंगे SPEAK जैसे कि आप दो तो कोई वीडियों बनाने जा रहे हैं YouTube पर वीडियो बनाने जा रहे हो तो पहले सच केजिए कि लोगों ने इस टोपिक पर वीडियो बना रखी या नहीं अधी बना रखिया है तो अब आपको इनको पछाडना है इन से ऊपर लेकर अपने वेडियो तो आपको क्या करना होगा जितनी यह उपर की sell पार पांच वीडियो है इनके टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन ओके चैक के जे क्या है थमनेल किस तरह का है उसी से जो है मैचिंग करते हुए सेम नहीं रखना है थोड़ा सा मतलब मैच करते हुए आपको उसी तरह से अपने वीडियो पर भी डानने है और जहां दखना है अ यदि यहां पर यह वीडियो चार मिनट की है और बंदे जो है इसको तीन मिनट देख रहे हैं ओके तो ओडियंस रिटेंशन कितना हो गया थिरी मिनट एक मिनट गायब अब यदि आपकी जो वीडियो है आपने शेम इसे टोपिक पर बनाई वह पांच मिनट की थी तो क्योंकि ओडियंस रिटेंशन आपको जब्राइन हो चार मिनट उस बंदे इसको ऊडियो वीडियो चोटी थी तो उसको और यांस रिटेंशन कम मिला है ठीरी मिनट तो उसलिए आपको लंबी वीडियो बनानी है उसी तरह के मैचिंग करते हूए जो ए पर खीचेंगे लंबा लेकर जाएंगे वीडियो तो बनने चाहिए एक मिनिट के लेकिन आप वहां पर चार-पांच मिनिट की वीडियो बना रहे है तो उसके कारण जो है आपके वीडियो नहीं ग्रोव पाएगी तो अब 2020 में SEO पर SEO में कुछ भी नहीं बचा है केवल यहीं मचा है टाइग टाइटल और जो भी आपके थमनेल वगेरा है वो तो आपको डानने डानने हैं वही डानने जो आप वीडियो में बताने जा रहे हो थोड़ा सा सर्च करके जैसे मैं आपको बताया उक्के जो पिछली वीडियो है उनके चेक करके और साथे साथ आपको audience retention का खासतोर पर ध्यान रखना है कि यदि हमारी वीडियो चार मिनट की है तो लोग एटलिस्ट तीन मिनट छोड़के ना जाए इतने ज्यादा जोस इतने ज्यादा आपको पूरी energy के साथ वीडियो बनानी है अधरवाई दोस्तों SEO का कोई मतलब नहीं रहा गया अभी क्योंकि YouTube का जो algorithm है पूरी complete रूप से चैंज हो गया है अच्छे वीडियो बनाओ अच्छे वीव पाओ अब यहीं रहा गया है इसके लावा कोई SEO नहीं रहा है अब algorithm पूरा चैंज हो चुका है 2020 में क्योंकि लोग algorithm को bypass कर देते थे किसना कैसी ट्रिक से लेकिन आप ऐसा नहीं कर प पूर्टन को दभा लेजिए और फिर मिलते हैं को नहीं इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ जड़ तक के लिए आपका दिन सुबहूँ